सुशान सिंग राजपूत को लेकर दिल जी दोसांज ने कह दी बड़ी बात कहा कि सुशान खुद के जान नहीं ले सकता साथ में ये भी कहा कि सच का सामने आना बहुत जरूरी है आईए बताते हैं कि आखिर उन्होंने क्या कहा अक्टर सुशान सिंग राजपूत को गए हुए दो महीने से जादा हो गए है लेकिन इस मामले की जाच अभी भी जारी है ये केस इतना उलज गया है कि इसकी गुथी का सुलजना एक चुनाती साबित हो रहा है लगातार जारी जाच में ऐसे सबूत सामने आ रहे है जो मन में सवाल पैदा करते है अब सिंगर और अक्टर दिलजीत दोसांज ने भी सुशान की मौत पर रियाक्ट किया है दिलजीत दोसांज से सोशल मीडिया पर एक फैन ने सुशान सिंग राजपूत के हक में आवाज बुलन करने को बोला था इस पर रियाक करते हुए दिलजीत ने सुशान्त की जम कर तारीव की है और बताया कि उनका जैसा बंदा खुद की जान ले ले ये हजब नहीं होता मो ट्वीट करते है सुशान भाई को मैं दो बार मिला था सुईसड वाली बात तो हजब ही नहीं होती जानदार बंदा था वो बाकी मुझे पता है कि पुलिस अपना काम कर रही है हमें इंतिजार करना चाहिए मुझे उमीद है कि सद जरूर सामने आएगा अब मालूम हो की दिलजीत के फैन ने सुशान्त मामले में सीबिय जाच की पैरवी की थी वो दिलजीत से भी ऐसी ही उमीद लगाए बैठा था लेकिन सिंगर ने इस समय पुलिस की कारवाही पर भरोसा जताया है उन्होंने सभी से धैर्य रखने के लिए कहा है लेकिन बता दे इस समय सोशल मीडिया पर तो सुशान सिंग राजपुत के पक्ष में सहान उभुती की लेहर चल रही है आक्टर को न्याय दलवाने के लिए हर कोई इस केस में सीबियाई जाच की मांग कर रहा है आपको बता दे कि दिलजीत के इस ट्वीट के बाद फैंस उनसे ये कहते दिखे कि मुंबई पुलिस काम नहीं कर रही है और कि उन्हें सीबियाई जाच के लिए आवास बुलन कर लेनी चाहिए आप भी डाले उन ट्वीट्स पर एक नजर वेल इन ट्वीट्स से लग रहा है कि फैंस अब मुंबई पुलिस पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते फिलहाद दिलजीत के स्टेट्मेंट पर आपके क्या थौट्स है आपकी राई हमें कॉमेंन सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूले क्या आपको भी दिलजीत की तरह यहीं लगता है कि मुंबई पुलिस पर भरोसा करना चाहिए या आप जनता के साइड है जो CBI जाज की मांग कर रही है वेल डू पोस्ट यूर कॉमेंट्स अलसो दो लाइक, फोलो और सब्सक्राइब टो बोल्यवटनाव और फेस्बूक, इंस्टराम, यूट्यूब